ओम नमः शिवार आज शुम्वार के दिन आईई सुनते हैं पशुपती ब्रत की महिमा सनातन धर में ज्यान और धर्म का शमन्वे है हिंदु धर में ब्रत यमम कथा का खूब महत्व है इसमें भी भगवान भोले नाथ का पशुपती नाथ ब्रत अध्भूत है धर्माचारियों की माने तो अतिसीगर लाब बाने के लिए यह ब्रत उत्तम है आईए सुनते हैं पशुपती नाथ ब्रत की महिमा पशुपती नाथ ब्रत क्या है पशुपती नाथ ब्रत कैशे करें ए ब्रत को पशुपती नाथ ब्रत क्यों कहते हैं ये ब्रत किसी करना चाहिए ये ब्रत से क्या लाव होते हैं पसुपतिनाथ ब्रत की बिधी क्या है यह सारे सवालों के जबाब आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे भगवान भोले नाथ का असमरण करके आई ये सुनते हैं पसुपतिनाथ ब्रत का अउले शिव महापुरार में है स्रिष्टी के सर्जनहा दिवों के दिव महादिव संसार की मोह माया से परचित हैं संसार के सभी पसुओं के मालिक है नाथ हैं इसलिए इन्हे पसुपतिनाथ कहते हैं एक कहावत है मानव मात्र भूलनी पात्र यानि हर एक मनुष्य से जीवत में कहीं न कहीं गलती हो जाती हैं और कर्म के विरहान के अंसार अपने कर्म फल भुगतने पड़ते हैं अच्छे कर्म करने वाले को अच्छा फल मिलता है बुरा कर्म करने वाले को अपने कर्म के हिसाब से उन्हें फल मिलता है हम मनुष्य हैं पर कही बार हम मानवता छोड़ पसु जैसा वरताव करते हैं पसु जैसा वरन का आल्थ है हम मानव हैं ये भूलकर हम गलत काम करते हैं जो एक मनुष्य को सोभा नहीं देता कर्म के सिधान के अंसार हमें हर एक कर्म की सजा भुगतनी पड़ती है कई बार हमारे पापों का पट्रा इतना बड़ा होता है कि उससे मिलने वाले दुख शहन करने की सक्ती नहीं होती जीवन में अचानक आने वाली आपते हमें बिजलित कर देती हैं आगे का रास्ता नहीं दिखा रहा होता यहां तक कि हम लित्यु के लिए सोचने लगते हैं हमें दुख की इस घरी से बाहर निकलना है तो हमें भगवान पसुपतिनात का ब्रद करना चाहिए हमारी कर्ण हमें पता है और भगवान को पता है कोई भी मनुश्य का अच्छा या बुरा होता है तो उसे उसका कारण भी उसे पता होता है हम हमारे कर्ण का पस्च्याताब करना चाहते हैं प्रयाश्चित हम जिस मुसीवत से गुजर रहे हैं उसे छुटकारा पाना चाहते हैं हम आगे का जीवन परिवार के साथ सच्चे मनुश्य की तरह लिताना चाहते हैं तो हमें यह ब्रद अवश्य करना चाहिए परब्रत करने से पहले हमें निश्पाप होना है मन वचन कर्ण से किसी का गलत नहीं करना है और ना ये गलत सोचना है हमें सुधों के भगवान भोली नात के सरण में जाना है उनसे प्राथना करना है कि ही प्रभु जाने अन जाने में हमसे कोई गलती हुई हो तो हमें छमा करें हमारी गलती हम दुबारा नहीं दोराएंगे हम पे क्रिपा करो और जीवन की इस मुश्किल घड़ी से हमें बाहर निकालो पसुपतिनात का ब्रत दो तरह से प्रतलित है दोनों प्रकार के ब्रत की विधी मैं वड़न कर रही हूँ शीवकुरार के हिसाब से जो ब्रत की विधी है उसे भी यहां वड़न कर रही हूँ हमें सच्चे मन से भगवान भोले नाथ की भक्ती करनी है यह हमारा लच्ष होना चाहिए मैं यहां दो ब्रत की विधी बता रही हूँ क्योंकि लोग दोनों ब्रत करते हैं और अपनी सद्धा के अंसार फल की प्राप्ती करते हैं भगवान संकर को भोली नाथ करते हैं क्योंकि यो भगतों की मनोकामना सिग्र ही पूरी करते हैं पशुपतिनाथ ब्रत के मनो कामना पूर करने वाला और सभी समस्या दूर करने वाला ब्रत है पशुपतिनाथ ब्रत शोमवार को आरम किया जाता है इसी आप किसी भी महिने के किसी भी शोमवार से आरम कर सकते हैं ये ब्रत पांच शोमवार का होता है शोमवार के दिन ब्रत रखना होता है आखि यानि पांचवी सोमवार को उध्यापन करना होता है जिस सोमवार को ब्रत शुरुवात करते हैं उसी सोमवार को शुव अशनान करके सिवाले जाना है हमारे घर के नद्धिक का मंदिर जहां सिवजी का सारा परिवार हो वहां जाके पूजा अर्शना करना है पूजा की ठाले में शिवजी को जो पसंद है वह सारी पूजा सामगरे लें जिसमें बेल पत्र धतूरा का पान गंगाजर या स्वच पानी दूद पंचामरित पुष्प धूप चली और दीपक ले के आएं पूर भक्ति भाव से पूजन अचन करें अपनी समस्या दूर करने है तू आप यह ब्रत कर रहे हैं इम मैने ही मन भगवान को कहा है और भगवान पसूपती नात का स्मरण करें इसते समय हो तो ओम नमश्वाय का जाब करें ध्यान करें साम को फिर एक बार असनान करके पक लेके जाएं पाच वही पर मंदिर में जलाएं और शठा दीपक अपने घर लाना है छठी दीपक को घर के प्रवेश द्वार में ही दाहिनी बाजू में रखकर उसे प्रज्वलित करें साम को मंदिर में प्रसाद लेके जाना है प्रसाद में कोई भी मिठाई बना सकते हैं इसमें चुर्मा के लड़ू, सिरा, खीर, कोई भी मिठाई ला सकते हैं प्रशाद का तीन हिस्सा करना है दो हिस्सा मंदिर में भगवान को अरपिर कर रहा है एक हिस्सा का प्रशाद घर वापस लाना है घर के सभी सदसे में बातना है खुध भी ग्रहड करना है ब्रत के समय पूरे दिन नमक नहीं खाना है दिल में फलाहार कर सकते हैं सामकी पूजा के बाद रात का खाना खा शकते हैं ये ब्रत पाच सुमवा तक करना है प्रति शूमवा इस प्रकार भग्वान भोले नाथ की अराधना करने है पुरारों में विदित है, पुरारों में सध्धा और भक्तिभाव से भोली नाथ का ये ब्रत किया जाता है, अवश्य फल की प्राप्ती होती है पसु पतिनाथ ब्रत कोई भी इस्त्रियों पूरुष कर सकता है, ये ब्रत खंडित किये बगए लगातार पाच्सो मुआर करना चाहिए, इस्त्रिय अपने मासिध्धन के दवरान परिवार के कोईशने ही स्वजन से पूजन करा शकती है, यदि किसी कारण बस ब्रत के दिन पूजन शक्य नहीं है तो ब्रत जरूर करें, पाच्वेशो मुआर को इस ब्रत का उध्यापन करना है, उध्यापन के दिन भी ब्रत करके भगवान भोले नात का पूजन करना है, उस दिन नमस्शिवाय का जाब करके एक सो आथ बेल पतर चणाएं, एक स्रिफल ने, और उ जोग लगाएं, मंदीर में ब्राहर को दच्वडा प्रत करें, एक समय का कच्चा खाना देना है, और जो भी अपने सक्ती की अंसार दे सकते हैं, प्रत करें, मनुष्य पूर्शधा और भक्ती से ये ब्रत करता है, तो उसे अवश्य लाब होता है, दामपत्य जीवन ने को से परशान है, पर हाई ठीक नहीं हो रही है, मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, जीवन में अचानक कोई बड़ी समस्या आ गई है, उसे दूर करना है, बिवाह का योग नहीं बनता है, तो यह ब्रत जरूर करना चाहिए, ने संतान बैबाहिक जोड़े को संतान प्रा पसुपतिनात का ब्रत किया जाता है, आप ए ब्रत लगातार कर सकते हैं, यानि कि ए ब्रत एक, तीन, छे, बारा दिन तक कर सकते हैं, एक कई महिनों या साल तक भी कर सकते हैं, ए ब्रत सिवाले यानि भगवान सिव के मंदिर में करना चाहिए, भगवान सिव की पूजा बार में भी करना चाहिए भगवान सीव के प्रियवस्तु से पूजन करना है भगवान पसुपती नात्र पाच मुख्षी हैं इसलिए हमें हर एक रोप के लिए एक दीपक प्रजुलित करना है शुबह और शाव पाच पाच दीपक जलाएं भगवान पसुपती नात्र को जो पूजा करते हैं, पर हमें अंतरमन से ध्यान करना है कि पंजबुखी भगवान हमारे सामने हैं, हम उनकी अरादना कर रहे हैं, ब्रत करने वाले को हो सके तो स्वीत वस्त्र धारण करना चाहिए, भगवान को जो अर्पित करेंगे, ओ भी स्वीत वस्त्र ही अर्पित करेंगे सुबह के पूजन में आप फलो का भोग लगाए और साम मिठाई का भोग लगाए ब्रत के समय से फला हार करना है साम को पूजन के बार मिठा और सात्विक भोजन कर सकते हैं घी से बना हुआ मिठा भोजन ग्रहर कर सकते हैं ब्रत संपूर पवित्रता से होना चाहिए, इस समय अशुद जगल में नहीं जाना चाहिए, शूतक वाला घर या मासिक धर्म वाली महिला के अंतर बनाए रखें, हमें काम, क्रोध, लोब, मोह से दूर रहना चाहिए, किसी की निंदा नहीं करनी चाहिए, नहीं किसी की किसी ब्रत की तरह इसमें भी ब्रह्मचर्य का पालन करें, भग्मान पसुपतिनात का ध्यान करते हुए, अविशेक करना चाहिए, हम जो भी अरपड करें, पसुपतिनात का अस्मरण करके करें, 108 बेल पत्र अरपड करें, स्वेत्फूल, श्वड, कमल, धू, पाच, दीप प्रज्वलित करें, प्रदोशकाल में भग्मान सिव की पूजा उत्तम मानी जाती है, शाम को पूजा जरूर करें, जब हम ब्रत करते हैं, तब उपवाशक आवश्यक है कि हमें ब्रत के दिन उपवाश करना है, हम जो चीजे उपवाश के दिन खा सकते हैं, वो हम पसुप पतेनात का ब्रत कर सकते हैं हमारे विसी मुनियों ने हमें उपवास के दिन फलाहार करने को कहा है